आगे के दो फंदे उल्टे बुनने हैं। फिर धागा बैक साइड को ले जाके ये आगे पैटर्न वाला फंदा है, इसको ऊपर से ना बुनकर जो नीचे वाला फंदा है इससे बुनना है और इसको छोड़ देना है ऐसे। आगे धागा अपनी साइड को ले आके आगे के दो फंदे उल्टे बुनने हैं। फिर धागा बैक साइड को ले जाके आगे का ये पैटर्न वाला फंदा है, इसको ऊपर से सिलाई वाले फंदे से ना बुनकर जो नीचे वाला फंदा है इसी से फंदा निकालना है और इसको छोड़ देना है। आगे दो फंदे उल्टे बुनने हैं। धागा बैक साइड को ले जाके आगे ये पैटर्न वाला फंदा है तो इसको ऊपर से यहाँ से ना बुनकर जो नीचे वाला फंदा है इसी से फंदा निकालना है और इसको छोड़ देना है। आगे दो फंदे उल्टे बुनने हैं। धागा बैक साइड को ले जाके ये आगे पैटर्न वाला फंदा है, इस फंदे को ऊपर से ना बुनकर जो ये नीचे वाला फंदा है इसी से फंदा निकालना है और इसको छोड़ देना है। आगे भी दो फंदे उल्टे बुनने हैं। धागा बैक साइड को ले जाके अब आगे ये पैटर्न वाला फंदा है तो इससे ऊपर से फंदा ना निकाल कर जो नीचे वाला फंदा है यहाँ से फंदा निकालना है और इसको छोड़ देना है। आगे दो फंदे उल्टे बुनने हैं। धागा बैक साइड को ले जाके ये पैटर्न वाला फंदा है तो इसको ऊपर से ना बुनकर जो ये नीचे वाला फंदा है इसे फंदा निकालना है और इसको छोड़ देना है।